अगर पुराने लेक्चर की बात करें तो वहाँ पे मैंने आपको step angle के बारे में बेसिक बताया था। हमने वहाँ के वहाँ पे देखा था कि step angle कैसे क्या होता है, मतलब सीखा था। फिर हमने ये इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट डिस्कस करा था कि जितना स्मॉलर step angle होगा उतने ज़्यादा नंबर ऑफ स्टेप्स एक रिवॉल्यूशन में कवर करेगा और उतना ही हाई एक्यूरेसी होगी। देन फाइनली मैंने आपको एग्जांपल्स लेके बताया था कि तीन तरह हमने मोटर्स ली थी Stepper Motor, एक का बीटा था 5 डिग्री, एक का 10 डिग्री, एक का 20 डिग्री, तीनों को चीज़ें हमने सीखी थी। देन फाइनली मैंने आपको इसके बाद लास्ट में रिजोल्यूशन के बारे में बताया था, यानी कि जो सेकंड स्टेप था number of step per revolution, that is what we called resolution, ठीक है। नाउ आगे चलते हैं। अब इस लेक्चर के अंदर हम लोग कुछ और पॉइंट्स पर चर्चा करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले यहाँ पे देखेंगे कि कैसे step angle के और कौन-कौन से फॉर्मूले हैं, और एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जो कि आपके गेट में बहुत जरूरी है उसको सीखेंगे यहाँ पे। आगे चलते हैं। करते सबसे पहले अगर मैं बात करूं, मैंने आपको पुराने लेक्चर में बताया था कि बीटा जो होगा, बीटा हमारा क्या होना चाहिए, स्मॉल होना चाहिए। ये मैंने बताया था, इस बात को प्रूव भी किया था कि जितना ज़्यादा स्मॉल step angle होगा उतनी अच्छी हमारी मोटर होने के चांसेस हैं, उतनी ज़्यादा उसकी वाइड पोजिशनल एक्यूरेसी होगी और उतनी ही ज़्यादा मोटर की वाइड एप्लीकेशन भी होगी। ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी थी, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करी जाए प्रैक्टिकल सिनारियो की, तो कुछ एक रेंज होती है ना, जैसे मोटर की, जैसा कि कितनी रेंज में अवेलेबल होते हैं। तो जनरली जो रेंज होती है, यानी कि बात करें अगर हम step angle की रेंज की, यानी कि जो मार्केट में अवेलेबल है उसकी रेंज, तो वो 0.72 डिग्री मिनिमम से लेके 90 डिग्री तक आपको step angle की मोटर मार्केट में मिल जाएगी, ठीक है। तो यानी कि अगर हम बात करते हैं Stepper Motor की, तो जो उसके step angle होगा, यानी कि मार्केट में जो अवेलेबल मोटर्स हैं उनका जो step angle है वो मिनिमम एंगल है 0.72 डिग्री और मैक्सिमम जो एंगल है, step angle है, वो 90 डिग्री, ठीक है। बात समझ में आ गई। और अगर इसको थोड़ा और स्पेसिफिक कर लें, यानी कि सबसे ज्यादा यूज होने वाली, यानी कि most commonly, most commonly used step size, used step size, यानी कि सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज होने वाला स्टेप साइज कितना है जो इस समय करेंटली यूज हो रहा है, तो this is what, this is 1.8 degree का यूज हो रहा है एक तो काफ़ी ज़्यादा, 2.7 डिग्री एंड 15 डिग्री, यानी कि जो मैक्सिमम एप्लीकेशंस हैं Stepper Motor के, चाहे रोबोट्स में हो, चाहे आपके, uh, कह सकते हैं फाइटिंग में हो, या कह सकते हैं वॉर में हो, कहीं पे भी जहाँ पे भी हथियार बनाने में हो, जब भी Stepper Motor जहाँ पे भी यूज़ की जा रही है, तो मैक्सिमम जो step angle का जो कॉमनली यूज साइज है वो कितना है, 1.8 degree, one, 2.7 degree and one, uh, 1.5 degree, sorry 15 degree, 1.5 नहीं 15 डिग्री। तो ये तीन step angle है जो कि सबसे ज़्यादा कॉमन है, जो कि प्रैक्टिकल एप्लीकेशन में step angle का। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो ये तीन बातें समझ में आ गई होंगी। तो सबसे पहले रेंज याद रखना, अगर step angle की रेंज पूछी जाए मार्केट में कितनी चल रही है, तो 0.72 से 90 डिग्री चल रही है। और सबसे ज्यादा कॉमनली यूज होने वाला साइज कौन सा है, तो ये तीन साइज हैं जो सबसे ज्यादा हम लोग प्रैक्टिकली यूज करते हैं, ठीक है, ओके। नाउ बात करेंगे फॉर्मूले के, ठीक है, यानी कि Stepper Motor का फॉर्मूला कैसा होता है। तो formula, formula for, formula for step angle, बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है ये formula for step angle, okay. यानी कि step angle मैंने बता दिया कि बीटा की वैल्यू 10 डिग्री हो सकती है, 15 डिग्री हो सकती है, 5 डिग्री हो सकती है, पर ये वैल्यू आती कहाँ से है, यानी कि कैसे डेरिवेशन होता है इसका, क्या फॉर्मूला होता है step angle का, उसको सीखेंगे, ठीक है। तो step angle का फॉर्मूला हम दो तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। पहला तरीका है, पहला एक तो मैं step angle का फॉर्मूला लिख सकता हूँ in terms of, in terms of.
In terms of rotor and stator teeth, ठीक है, in terms of rotor and stator teeth, यानी कि एक तो मैं रोटर और stator teeth के टर्म्स में लिख सकता हूँ फॉर्मूला, अभी मैं बताऊंगा, परेशान नहीं होना कि रोटर और stator teeth कौन से होते हैं। दूसरा हम सेम फॉर्मूला लिख सकते हैं in terms of stator phases, ठीक है, stator के ऊपर कितने फेजेस अप्लाई करें, stator फेजेस, जैसे कि आपने सुना सीखा होगा थ्री फेज मोटर है, सिंगल फेज मोटर है, इस तरीके से। तो stator के फेजेस कैसे हैं, ठीक है, अब मैं बताऊंगा। ये नॉर्मली जो आपने थ्री फेज और सिंगल फेज ये सब करते हो, stepper motor के फेजेस कुछ अलग तरीके के होते हैं, ठीक है, आने वाले लेक्चर्स में ये चीज तुम्हें पता चल जाएगी, अभी के लिए फॉर्मूला समझ लो। तो stator फेजेस और ये in terms of rotor and stator teeth, तो दो तरीके से लिख सकते हैं। सबसे पहले हम इसको देखते हैं कि रोटर और stator teeth का क्या मतलब होता है, इसको समझते हैं, ठीक है। तो जो जनरली stepper motor का जो स्ट्रक्चर होता है वो इस तरीके का, अगर हम लोग stator की बात करें, जनरली आपने अगर DC Machine का stator देखो तो DC Machine का stator तुमने कुछ इस तरीके का देखा होगा, ये होता है तुम्हारा पोल शो, ठीक है, नॉर्थ पोल होता था, क्लियर होगा, याद होगा आप लोगों को। लेकिन अगर हम बात करते हैं, ये है तुम्हारा DC Machine का stator, डीसी का stator, ठीक है। अगर हम बात करते हैं स्टेपर का, तो स्टेपर का जो stepper motor का जो stator होता है उसकी शेप कुछ इस तरीके से होती है, ये ध्यान से देखो बहुत, ठीक है, ये शेप होती है, यानी कि जो तुम्हारा ये स्मूथ सा बना होता था, यहाँ पे देखो इस तरीके के कुछ टीथ से हैं, ठीक है। ये है तुम्हारा रोटर, ये है stator of, stator of stepper motor, stepper motor का stator है, क्लियर हो गया। पहला तो कंस्ट्रक्शन में डिफरेंस समझ में आ गया होगा stepper motor. तो stepper motor का जो stator होता है वो कुछ इस तरीके के उसमें टीथ होते हैं, इनको जो नाम दिया जाता है ये है, this is what we called, ये जो तुम्हारे ये दिख रहे हो ना, इसे हम कहेंगे teeth of, teeth of stator, ये होगा तुम्हारे टीथ ऑफ stator, यानी कि stator के टीथ जो है ये इस तरीके से बने होते हैं। क्लियर हो गया यहाँ पे, तो समझ में आ गया होगा DC Machine का जो stator है उससे कितना डिफरेंट है stepper motor का stator, और टीथ का क्या मतलब है, ये चीज क्लियर हो गई होगी। ये आपको जनरली बुक्स में बहुत ईजिली नहीं समझाया गया होता है, कई बार हमारे मन में कंफ्यूजन रह जाता है कि stator टीथ का क्या मतलब। क्लियर हो गया, तो आई होप समझ में आ गया होगा। तो जो, जो stator होगा वो इस टीथ के रूप में बना हुआ होता है stepper motor में, और ये नंबर ऑफ काउंट जैसे कि one two three four five and six, तो this one is the six teeth of the stator, यानी कि ये कितने हैं, छह हैं, छह दांत हैं stator के। तो this one is the teeth of stator, और इसको मैं कैसे रिप्रेजेंट करूंगा, इसको सिंबल दूंगा मैं teeth of stator, T S. Clear हो गया, T S is the representation, ये सिंबल ले लिया मैंने। ओके, नाउ बात कर लेते हैं रोटर की। तो जनरली जो तुमने DC Machine का रोटर देखा था, यानी कि इस तरीके से आपने देखा होगा, ये शेप होती थी, ऐसे करके सर्कुलर में बना होता था, और ये इसमें प्रोजेक्शन इस तरीके से निकले होते थे स्लॉट्स, जिसमें हम लोग वाइंडिंग प्लेस करते थे। लेकिन मैंने तुम्हें बताया जब पहला लेक्चर आपको याद होगा stepper motor का, वहां पे मैंने ये चीज क्लियर करी है कि stepper motor के अंदर किसी भी तरीके की रोटर के ऊपर वाइंडिंग नहीं की जाती है। क्लियर हो गया। तो stepper motor कैसा स्ट्रक्चर होता है उसको देखते हैं। तो ये हो गया तुम्हारा DC Machine का रोटर, DC Machine का रोटर, DC Machine का रोटर, ये तुम्हें पता होगा। नाउ हम बनाएंगे stator का, stepper motor का रोटर, वो देखो कैसा दिखता है। तो उसकी शेप कुछ इस तरीके की होती है।
ये रहे, ठीक है, एक प्लस साइन की तरह ले लेते हैं। जैसे सेलिएंट पोल होता था, सेलिएंट पोल याद करो, सेलिएंट पोल में क्या होता था आपको याद होगा, salient pole four pole machine को जिस तरीके की होती थी सेलिएंट पोल की, ठीक है, और यहाँ पे सेलिएंट पोल इस तरीके से होते थे, ये ऐसे होता था, दिस वन इज द saliency होती थी। ये होते थे स्मूथ, यानी कि ये अगर इस सरफेस की बात करी जाए तो ये सरफेस क्या होती थी, स्मूथ सरफेस होती थी, स्मूथ सरफेस। लेकिन अगर हम Stepper Motor के रोटर की बात करेंगे, ये कौन सा है, this one is the alternator rotor, alternator का, अल्टरनेटर का रोटर है। अब हम बात करेंगे Stepper Motor की, तो वो उसकी शेप कैसी होती है, उसकी इन दोनों को अगर कंबाइन कर दें तो कुछ इस तरीके की शेप, ये रहा, ठीक है, देखो ये, ठीक, आई होप समझ में आ रहा होगा। ये देखो टीथ, अब तुम्हें पता चल गया होगा। तो ये है तुम्हारा क्या है, ये है रोटर ऑफ, ये आपका rotor of stepper motor, this one is the rotor of stepper motor, यानी कि ये तुम्हारा Stepper Motor का रोटर है। क्लियर हो गया। और इसके अंदर टीथ कहाँ है, तो टीथ इजीली तुम बता सकते हो, कोई भी बता सकता है। This one is what we call the teeth of rotor, ये तुम्हारे क्या है, this one are the teeth of rotor, ठीक है, ये रोटर के टीथ हैं, दांत हैं, ठीक है। तो कितने हैं, वन टू थ्री, यानी कि कितने हैं यहाँ पे, थ्री टीथ्स, तीन टीथ हैं, एक, एक पर्टिकुलर, एक पर्टिकुलर पोल की बात कर रहे हैं, यानी कि एक पर्टिकुलर पॉइंट की बात कर रहे हैं, तीन इधर है, तीन इधर है, तीन ऐसे करके। तो इन टीथ ऑफ रोटर को, यानी कि अगर तीन इधर हैं तो तीन इधर, तीन इधर, तीन इधर, यानी कि फोर थ्री ट्वेल्व। तो बेसिकली कितने टीथ हैं टोटल, टोटल आपके पास ट्वेल्व टीथ हैं रोटर में। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो इसको हम लोग किससे रिप्रेजेंट करेंगे, जैसे मैंने पीछे रिप्रेजेंट करा था stator के टीथ को टी एस से, इसको रिप्रेजेंट करेंगे टी आर से, यानी कि रोटर्स के टीथ। तो आई होप यहाँ तक समझ में आ गया होगा। बहुत अगेन मैंने बताया बुक्स में ये चीज़ इतनी क्लियरली समझाई नहीं जाती है, और मैंने भी कई बुक सर्च करी है, तो आपको ये लेक्चर को सिंप्लीफाई करने के लिए, तो इसको बहुत ध्यान से देखना। क्लियर हो गया। और कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन बता सकते हो, मैं उनको क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। अगर ज़्यादा बड़ा डाउट होगा तो एक नेक्स्ट लेक्चर बना देंगे, एक सेपरेट लेक्चर तैयार कर देंगे उसके लिए। ओके, तो टीथ ऑफ रोटर समझ में आ गए, टीथ ऑफ stator समझ में आ गए। नाउ अब फॉर्मूले की तरफ चलते हैं। तो भाई फॉर्मूला क्या होता है ये तो समझ में आ गया। तो जो बीटा जो होता है किसी भी मशीन, किसी भी Stepper Motor का जो step angle जो वो कवर करेगी, यानी कि मिनिमम एंगुलर डिस्प्लेसमेंट जो एक step angle या कह सकते हैं इलेक्ट्रिक पल्स देने के बाद जो मिनिमम एंगल एक Stepper Motor रोटेट करेगी बीटा, वो इक्वल टू होता है T S stator teeth minus का rotor teeth divide by T S stator teeth into rotor teeth, ठीक है, और इंटू 360 डिग्री। बात समझ में आ रही? बहुत इंपॉर्टेंट formula है, इस पे गेट में तुम्हें आराम से क्वेश्चन मिल जाएंगे, कहीं पे भी कुछ करने की जरूरत नहीं है। वन और टू मार्क्स के दो, दोनों में क्वेश्चन आए हुए हैं Stepper Motor के, जिसमें आपको एक या दो नंबर क्वेश्चन आया होगा और ये formula यूज करके तुम्हें डायरेक्टली step angle निकालना होगा। बहुत ही सिंपल, ठीक है, इसमें इससे सिंपल formula आपको नहीं मिलेगा। कुछ नहीं करना है, स्टेपर के टीथ जो तुम्हें क्वेश्चन कभी भी न्यूमेरिकल आएगा तो उसमें स्टेपर तुम्हें रोटर के टीथ दे रखे होंगे, stator के टीथ दे रखे होंगे और step angle पूछ लिया जाएगा। सीधा सा आप formula लगाएंगे, आंसर निकल के आ जाएगा। तो this one is the most important formula, जहां पे टी एस क्या है, टी एस तुम्हें बता दिया क्या है, stator teeth है, stator के कितने टीथ हैं, ठीक है, stator के टीथ हो गए। टी आर क्या है यहाँ पे, rotor के टीथ हो गए, rotor के टीथ यानी कि rotor में कितने टीथ हैं, क्लियर हो गया। और यहाँ से इंटू थ्री सिक्सटी डिग्री आप निकाल सकते हो। तो this one is the formula for step angle, clear हो गया यहाँ पे, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। आगे चलते हैं। Now next मैंने तुम्हें बताया था, दूसरा हम बात करेंगे stator के फेजेस के रूप में, ठीक है। Stator के फेज को समझ लो, ठीक। तो अगर डीसी, अगर हम stepper motor की बात करें तो stepper motor की कुछ इस तरीके की शेप होती है। This one is the stator of stepper motor, okay. और यहाँ पे rotor लगा होता है जिसके अंदर टीथ होते हैं, अभी हमने देखा था। तो यहाँ पे क्या होंगे, ये ऐसे करके ऐसे करके शेप होगी इसकी, ऐसे यहाँ पे होगा, ऐसे ही इनके अंदर भी होगा। तो ये हो गए तुम्हारे stator के टीथ, और यहाँ पे जो शेप होगी ये हो गए तुम्हारे rotor के टीथ, ये दोनों टीथ हो गए। Now in terms of stator phases, तो अब देखो क्या होता है, जैसे मान लेते हैं एक ए फेज सप्लाई दे रहा हूं मैं ये और इसके ऊपर, ठीक है, इसके ऊपर सप्लाई दे रहा हूं मैं ए फेज की, यहाँ पे मैं दे रहा हूँ बी फेज की supply, this is what we called B phase, ठीक है, ये बी फेज से जुड़ा हुआ है। और ये वाला जो तुम्हारा है पूरा, इसको मैं कलर चेंज कर देता हूँ, तो ये वाला आपका, ये दोनों जो हैं ये तुम्हारे जुड़े हुए हैं ए फेज से, क्लियर। तो यानी कि अगर इस पर्टिकुलर stepper motor की बात करिए तो नंबर ऑफ फेजेस कितने हो गए, एम से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, नंबर ऑफ फेजेस हो गए टू, तो यानी कि दो फेजेस हैं stepper motor में। तो अगर इस पर्टिकुलर टाइप की मोटर का मैं step angle निकालूं तो बीटा इक्वल टू कितना आ जाएगा, तो बीटा इक्वल टू आ जाएगा 360 degree divide by total number of phases M into rotor के टीथ कितने, टी आर। बहुत इंपॉर्टेंट formula, कभी कभी आपको stator के टीथ नहीं दे रखे होंगे, इसके ऊपर ये एक बार क्वेश्चन आया हुआ है, डीआरडीओ में भी आया है और इवन गेट में एक बार इस पे क्वेश्चन आया है कि जिसमें नंबर ऑफ टीथ stator के नहीं दे रखे थे, rotor के टीथ दे रखे थे, stator के नंबर ऑफ फेजेस दे रखे थे, ठीक है। तो अगर ये पर्टिकुलर केस आता है तो आपको ये वाला formula यूज करना होगा। इसको एक्सपेंड करके मैं लिख देता हूँ, तो अगर थ्योरेटिकली पूछा जाए तो three sixty degree divide by number of number of stator phases, number of stator phases, यानी कि stator में कितने फेज दिए जा रहे हैं, यहाँ पे देख सकते हो, एक फेज ये दिया जा रहा है बी, एक फेज ये दिया जा रहा है ए, ठीक है। तो number of stator phases into sorry नीचे आएगा, यहाँ पे नहीं आएगा, इनटू रोटर्स के टीथ, टी आर rotor के टीथ, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो एम, यहाँ पे एम क्या है, नंबर ऑफ stator phases है, इसको मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ एम से, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो this one is what we called stepper angle, ठीक है, stepper angle, sorry step angle कैसे निकालोगे, अगर आपको stator के टूथ नहीं दे रखे हैं, कितने टीथ हैं stator के अंदर वो नहीं दे रखे हैं, तो rotor के टीथ से भी आप काम चला सकते हैं, लेकिन आपको नंबर ऑफ फेजेस पता होने चाहिए, ठीक। I hope ये चीज समझ में आ गई होगी, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ तक कोई डाउट नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे लेक्चर को मैं कंक्लूड करता हूँ। I hope ये लेक्चर आपको समझ में आएगा। इसको मैंने दो पार्ट्स में कर दिया है, step angle समझने के लिए पार्ट वन एंड पार्ट टू। यहाँ पे मैंने step angle क्या होता है आपको वो समझा दिया, फिर उसके बाद उसका formula कैसे निकालते हैं ये भी देख लिया। जितने भी फॉर्मूले थे, जितना भी पॉसिबल मटेरियल था जो step angle पे मैं आपके लिए बना सकता था, ला सकता था, वो इस दो पार्ट लेक्चर्स मैंने कवर कर दिया है, ठीक है। अगर फिर भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन बता सकते हैं। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।